लालची सेर चोटा लगा फिर कुछ देर ढूनने के बाद उसे रास्ते में एक हिरन मिला उसने उसका पीछा किया लेकिन चूका वह बहुत से खाने की तलास कर रहा था ऐसे में वह ठक गया था जिसके कारण वह हिरन को पकड़ नहीं पाया अब जब उसे कुछ भी खाने को नहीं मिला तब वह वापस उस खरगोस को खाने के बिशे में सोचा वहीं जब वह वापस उसे इस्थान में आया था उसे वहाँ पर कोई भी खरगोस नहीं मिला क्योंकि वह वहाँ से जाच चुका था अब सेर काफी दुखी हुआ और बहुत दिनों तक उसे भूखा ही रहना पड़ा कहानी की सीख इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि अत्याधिक लोफ करना कभी भी पलदायक नहीं होता है कहानी अच्छे लगी तो कहानी को लाइक, कॉमेंट और हाँ सेर जरूर करे धन्यवाद